सो हे गाइस, मेरे पास जो अभी बुक है वो Indian and world geography Majid Husain का जो बुक आता है MC Graw Hill के पब्लिकेशन के थ्रू, उसका 5th edition है। प्राइस की बात करें तो प्राइस मुझे 390 के करीब पड़ा था ये आपका अमेजन में, और फ्लिपकार्ट में भी अवेलेबल है, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको परचेस कर सकते हो। तो बेसिक सा आज मैं इसका रिव्यू करने वाला हूँ कि बुक कैसा रहा। मैंने इसको 1 मंथ तक पढ़ा है और जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग रही कैसा इस बुक में क्या है, क्या फीचर, कुछ स्पेशल फीचर है या नहीं, उसके बारे में जैसा थोड़ा सा डिस्कस करूँगा। देखो पहले बात करते हैं टॉपिक को लेके, उसके बाद मैं अपना रीडिंग एक्सपीरियंस आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। देखो MC Graw Hill का बुक है तो डेफिनेटली होता क्या है ना कि उनके बुक में क्वालिटी रहता है, क्वालिटी ऑफ कंटेंट रहता है, लेकिन इसमें मुझे कुछ खामियां देखने को जरूर से मिली। देखो इसमें वर्ल्ड Geography दिया हुआ है, पहले तो आपका सोलर सिस्टम है, वर्ल्ड जियोमॉर्फोलॉजी है, तो ये सब तो आपका बेसिक टॉपिक है। अगर आप यूपीएससी का प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये तो इंपॉर्टेंट है ही। वर्ल्ड क्लाइमेटोलॉजी है, वर्ल्ड ओशनोग्राफी है, वर्ल्ड बायोग्राफी है, फिर उसके बाद फैक्ट दिया हुआ कुछ कॉन्टिनेंट के बारे में। तो मुझे कुछ एक्स्ट्रा चीज़ जो इसमें लगा ना, बल्कि वो यही सब लगा था कि फैक्ट, बहुत सारे फैक्ट दिए हुए हैं, क्योंकि आपको पता होगा यूपीएससी उतना फैक्ट को लेकर डेडिकेटेड नहीं रहता, लेकिन हाँ चलो दिया हुआ तो आप उसको पढ़ सकते हो। अब ऐसा नहीं कि फैक्ट का कहीं यूजेस नहीं है, यूज जरूर होंगे, लेकिन भी मुझे यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही फैक्ट का यूजेस देखने को मिला। फिर वर्ल्ड इकोनॉमिक Geography है, तो हाँ यहाँ से कुछ क्वेश्चन रहते हैं। एग्रीकल्चर, तो देखो एग्रीकल्चर में बहुत छोटा पोर्शन दिया गया है इसमें, और मुझे लगता है कि पोर्शन थोड़ा बड़ा रहना चाहिए, थोड़ा सा डेडिकेटेड रहना चाहिए एग्रीकल्चर को लेके। और एग्रीकल्चर से रिलेटेड क्या करना चाहिए ना, क्लाइमेटोलॉजी को जो आपका उसको ऐड करना चाहिए एग्रीकल्चर के साथ, लेकिन वो कमी मुझे यहाँ देखने को मिली। देखो मैं एक चीज़ बता दूँ, मैंने एनसीईआरटी पढ़ा है ना, जो आपका 6 से लेकर 12 तक का एनसीईआरटी पढ़ा। अगर आपने वो एनसीईआरटी पढ़ रखा है ना तो मुझे नहीं लगता कि आपको इस बुक की ज़रूरत होगी। ये बेसिक सा बुक उसके लिए इंपॉर्टेंट ज़्यादा हो जाता है जिन्होंने कभी एनसीईआरटी छुआ ही नहीं है, और अभी कम टाइम है, 3 महीने का टाइम ही है यूपीएससी के को लेके, तो हाँ तब अगर आपने नहीं पढ़ रखा है एनसीईआरटी तो आप इसको पढ़ सकते हो। लेकिन ओवरऑल अगर बोलोगे तो मुझे उस हद तक का बेनिफिशियरी तो इस बुक में नहीं लगा जितना आप एनसीईआरटी में कवर करके चीज़ों को एनालाइज कर सकते हो। वर्ल्ड ह्यूमन Geography है, ये सब थोड़ा एक्स्ट्रा पार्ट है, इसमें आपका कोविड नाइन्टीन का जो है वो सभी जो भी रिसेंट चीज़ें हैं उनको भी थोड़ा सा ऐड करने का कोशिश किया गया है। उसके बाद बात करते हैं इंडियन ओशनो Geography. indian Geography में वही फिजिकल जो इंडिया का Geography है उसको लेके बताया गया है। इंडियन पॉपुलेशन दिया गया है, पॉपुलेशन का डेटा भी वही पुराना वाला है, हालांकि नया का सर्वे तो हुआ नहीं तो अभी उसका डेटा आया नहीं है। इकोनॉमिक चैलेंज इंडिया में है, तो ये सब इकोनॉमिक जो चैलेंज है ना इसमें एनआरसी वगैरह भी दिया हुआ है, ठीक है, कोरोना पेंडेमिक है, सीएए है, एनपीआर दिया, मतलब इतना कुछ दिया हुआ है। मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आया ना, इसमें क्लाइमेटोलॉजी क्यों नहीं डाला गया, उसको अच्छे से डिफाइन नहीं किया। जो फॉरेस्ट है फॉरेस्ट के क्लाइमेटोलॉजी को अगर अच्छे से डिफाइन किया गया रहता है इसमें, उसके क्लाइमेट को समझने में, या फिर आप देख लो कोई भी बायोस्फीयर है, कोई भी नेशनल पार्क है, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं यार, तो अगर उनका अच्छे से डिटेल रहता ना तो ये समझने में ज़्यादा अंडरस्टैंड लगता और बुक भी ज़्यादा मुझे वैल्यूएबल लगती, लेकिन उन सब चीज़ों को इसमें ऐड ही नहीं किया गया है। खैर यहाँ पर कुछ चैलेंजेस हैं जो आपके मेंस के प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जरूर से प्ले करेंगे।
लैंड रिफॉर्म्स है, ग्लोबलाइजेशन है, और उसके बाद इंडियन स्टेट और जो टेरिटरीज है उसके बारे में दिया गया है। ये भी बहुत सिंपल दिया हुआ है भाई साहब, बहुत ज़्यादा सिंपल दिया गया है। हाँ, इतना एरिया वो ऑक्यूपाई है, इतना वॉल्यूम है, इतने झीलें हैं, इतना रिजर्वर है, बस यही सब कुछ उसमें दिया गया है। तो ये कुछ मुझे बेनिफिट का लगा ही नहीं। ये टॉपिक पूरा मतलब बुक अगर कहोगे तो ओवरऑल अगर इंपॉर्टेंट आप वर्ल्ड Geography देखोगे तो वर्ल्ड Geography आपको इंपॉर्टेंट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, लेकिन indian Geography में मुझे कुछ ज़्यादा देखने को मिला ही नहीं। बस कैसे क्या चीज़ फॉर्म हुआ वो वगैरह सब है, फिजिकल सेटिंग वगैरह है बस, और कुछ तो नहीं। देखो इंडियन एग्रीकल्चर में देखो आप यही है ना, फिजिकल सेटिंग है, उसके बाद आपका क्या है, पॉपुलेशन है, इकोनॉमिक चांस। भाई कहाँ चल गया क्लाइमेटोलॉजी, ओशनोग्राफी आप दिया हुआ है, ऐसा नहीं कि वर्ल्ड ओशनोग्राफी दिया है, लेकिन आप इंडिया का भी तो पर्टिकुलर दो, तो उस चीज़ का इसमें है नहीं। तो अगर मेरा ओपिनियन देखोगे, मैंने बुक पढ़ा, प्रिंटेड अच्छे हैं, बुक की क्वालिटी सही है, क्वालिटी की बात करो तो, और जिनको बेसिक लेवल में जानना है तो बुक प्रेफर कर सकते हो। लेकिन भाई साहब अगर upsc की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इस बुक पे रिलाई करना मुझे नहीं लगता सही चीज़ होगा। आप एनसीईआरटी पढ़ो, और जितने सारे भी बुक है Geography को लेकर तो कुछ ना कुछ चीज़ें कमी है, लेकिन एनसीईआरटी आप कवर करोगे ना, आपका एनसीईआरटी में कंप्लीट हो जाएगा। बस वोकैबुलरी के लिए आपको करंट से जुड़े रहना चाहिए, और हाँ इसमें कुछ है जो आपके मेंस के प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो बस यही था बुक मुझे ओवरऑल। एक दो जो टॉपिक है वो आपका इन्वायरमेंट से भी रिलेटेड है, तो बस यही है इस बुक में, ऐसा कुछ मुझे एक्स्ट्रा क्वालिटी तो लगा नहीं। तो देख लो आपको जैसा लगना है, आपको अगर परचेस करना है, बेसिक चाहिए थोड़ा सा, तो एनसीईआरटी नहीं पढ़े हो तो हाँ प्रीफर कर सकते हो, ठीक है। तो यही था, और Geography के लेक्चर ले आऊँगा यार, टाइम नहीं मिल पाता इसलिए नहीं ला पाता हूँ जल्दी से। सो चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, हाँ। मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा लूँगा, जय हिंद।